नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं prime tv india और वक्त हो चला है 5 मिनट में देश और दुनिया की 25 बड़ी खबरों से रूबरू करवाने का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रेडियो कार्यक्रम मन की बात के जरिए देश को संबोधित किया। इस दौरान मोदी ने जल संरक्षण से लेकर कश्मीर तक के कई मुद्दों पर बात की। कर्नाटक विधानसभा स्पीकर के.आर. रमेश ने 14 बागी विधायकों की सदस्यता रद्द कर दी, जिसमें कांग्रेस के 11 और जनता दल के 3 विधायक शामिल हैं। पूर्व कैबिनेट मंत्री और कांग्रेस नेता जयपाल रेड्डी का निधन हो गया। उनके निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति कोविंद समेत कांग्रेस पार्टी ने शोक जताया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अफ्रीका के 3 देश बेनिन, गाम्बिया और गिनी की राजकीय यात्राओं के लिए रवाना हो गए हैं। इन तीनों देशों में भारत के किसी भी राष्ट्रपति की पहली यात्रा होगी। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने कहा कि कोई भी अधिकार स्थायी नहीं होता है, ये सामाजिक आर्थिक स्थितियों की संकल्पना के साथ बदलता है। उत्तर प्रदेश में उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए आयोजित दूसरे शिलान्यास समारोह का उद्घाटन देश के गृह मंत्री अमित शाह ने दीप प्रज्वलित कर किया। सांसद आजम खान द्वारा पीठासीन सभापति रमा देवी पर की गई आपत्तिजनक टिप्पणी पर सूबे के स्वास्थ्य मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने कहा कि आजम को सदन में प्रतिबंधित कर देना चाहिए। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि योगी सरकार अपने पहले के आयोजनों के जरिए प्रदेश में नए निवेशकों को लाने में नाकाम साबित हुई है। लखनऊ के प्रेस क्लब में डॉक्टर अजय कुमार चौधरी ने आज विश्व हेपेटाइटिस दिवस के मौके पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने हेपेटाइटिस के रोकथाम, निदान और उपचार के बारे में बताया। लखनऊ में पति के हत्यारों को सजा दिलाने के लिए थाने में सुनवाई न होने पर एक महिला ने एसएसपी से लगाई गुहार। जापान के होन्शू द्वीप में आज सुबह 6.3 तीव्रता से भूकंप के झटके महसूस किए गए। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की चेतावनी के बावजूद फ्रांस के वित्त मंत्री ब्रूनो ली मायर ने कहा कि वो गूगल और Facebook जैसी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियों पर डिजिटल टैक्स लगाने की अपनी योजना पर आगे बढ़ेंगे। पाकिस्तान सरकार के फाइनेंशियल डिपार्टमेंट का कहना है कि वित्त वर्ष 2018 से 2019 के दौरान उसके सार्वजनिक विदेशी कर्ज में 2.29 अरब डॉलर की बढ़ोतरी हुई है, जो पिछले 3 सालों में सबसे कम है। भारत सरकार ने ईरान से पनामा तेल टैंकर में सवार बाकी 3 भारतीय क्रू मेंबर को भी रिहा करने की अपील की है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 4 डेमोक्रेटिक कांग्रेस विमेन द्वारा घृणास्पद बयान देने के लिए अमेरिका से माफी मांगने के लिए कहा है। वेस्टइंडीज की वनडे टीम का ऐलान कर दिया गया है। भारत के खिलाफ होने वाले 3 मैचों की वनडे सीरीज के लिए सलामी बल्लेबाज क्रिस गेल को टीम में शामिल किया गया है। वनडे क्रिकेट से संन्यास लेने वाले श्रीलंका के तेज गेंदबाज लसित मलिंगा ने कहा कि क्रिकेट में टिके रहने के लिए खिलाड़ी का मैन विनर होना जरूरी है।
पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर वसीम अकरम ने तेज गेंदबाज मोहम्मद आमिर के कम उम्र में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने के फैसले पर ट्वीट कर निराशा जताई है। खेल मंत्रालय ने स्टार स्प्रिंटर दूती चंद का अर्जुन अवार्ड के लिए और हरभजन सिंह का खेल रत्न के लिए नाम खारिज कर दिया है। खेल मंत्री किरेन रिजिजू का बड़ा ऐलान, खेलो india का तीसरा संस्करण साल 2020 में 18 से लेकर 30 जनवरी तक गुवाहाटी में खेला जाएगा। फिल्म अभिनेता संजय दत्त के जन्मदिन के मौके पर उनकी अगली फिल्म प्रस्थानम का टीजर लॉन्च किया गया। एक्टर अक्षय कुमार ने साजिद नाडियावाला की फिल्म बच्चन पांडे साइन कर ली है। ये फिल्म 2014 में रिलीज हुई तमिल फिल्म वीरम का रीमेक है। देसी गर्ल प्रियंका चोपड़ा ने सोशल मीडिया अकाउंट पर निक के साथ कुछ तस्वीरें शेयर की है जो फैंस द्वारा खूब पसंद की जा रही हैं। बॉलीवुड अभिनेता राहुल बोस का 5 स्टार होटल में दो केले के 442 रुपए बिल वाला वीडियो वायरल होने के बाद एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट ने चंडीगढ़ के उस होटल पर 25,000 रुपए का जुर्माना लगा दिया है। बॉलीवुड अभिनेता फरहान अख्तर फिल्म तूफान की तैयारी के लिए इंटेंस वर्कआउट करते नजर आ रहे हैं।